नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे Knowledge Sathi चैनल पर। मेरा नाम है अनुराग सिंह और आज हम बात करने वाले हैं ICU में सबसे गंभीर रोगों के कंडीशन को जांचने का एक स्कोरिंग पैटर्न, जिसका नाम है SOFA score, जिसको हम कहते हैं sequential organ failure assessment score. SOFA score SOFA score का इंपॉर्टेंस क्या है और ये कब इस्तेमाल किया जाता है? SOFA score का इंपॉर्टेंस ICU में गंभीर रोग वाले मरीजों के देखभाल के लिए किया जाता है। ICU में मुख्यतः जो गंभीर मरीज होते हैं उनके ऑर्गन डिसफंक्शनिंग को स्कोरिंग पैटर्न के बिहाफ पे असेस करना और उसको एक स्कोर देना और उसके हिसाब से उनका मूल्यांकन करके नर्सिंग केयर प्रोवाइड कराना, ये नर्स का प्रथम उद्देश्य होता है। SOFA score अपनाने से ICU की नर्सेस को मदद मिलती है पेशेंट को वर्गीकृत करके उसके हिसाब से उनको नर्सिंग केयर प्रोवाइड कराना। कितने गंभीर पेशेंट्स हैं जिनमें हमें ज़्यादा नर्सिंग इंटरवेंशन की ज़रूरत पड़ सकती है, जिनको हमें क्लोज मॉनिटरिंग की ज़रूरत पड़ सकती है, ये असेस कर पाने में SOFA score का मुख्य रोल होता है। SOFA score में मुख्यतः छह ऑर्गन सिस्टम इन्वॉल्व होते हैं, जिसके पैरामीटर्स को ध्यान में रखते हुए SOFA score का चयन किया जाता है। वो इस प्रकार हैं: पहला रेस्पिरेटरी, दूसरा कार्डियोवास्कुलर, तीसरा रीनल, चौथा हेपेटिक, पांचवा सेंट्रल नर्वस और छठवां कोऑगुलेशन। SOFA score की स्कोरिंग पैटर्न जीरो से फोर की होती है। जीरो मुख्यतः बॉडी के नॉर्मल फंक्शनिंग को दर्शाता है और फोर मुख्यतः एबनॉर्मल फंक्शनिंग को दर्शाता है। इसका पॉसिबल स्कोर जीरो से ट्वेंटी फोर के बीच में होता है। आइए इसको अब हम समझते हैं। SOFA score के सारे स्कोर को योग करने के बाद उसका जो स्कोर मिलता है वो हमें दर्शाता है कि पेशेंट की कंडीशन दिन प्रतिदिन ICU में कैसी है, क्या उसमें सुधार है या फिर पेशेंट की कंडीशन वर्स्ट कंडीशन की तरफ बढ़ रही है। दूसरा महत्वपूर्ण अदा करता है SOFA score नर्स को असेस करने में कि पेशेंट की मोर्टेलिटी रेट क्या है। Mortality rate patient organ dysfunctioning system के बिहाफ पे असेस किया जाता है। तो आइए अब हम जानते हैं कि ऑर्गन डिसफंक्शनिंग का मुख्य कारण क्या है।
ICU में गंभीर रोग वाले मरीजों में ऑर्गन डिसफंक्शनिंग का मुख्य कारण है सेप्सिस। सेप्सिस एक ऐसा सिंड्रोम है जिसमें फिजियोलॉजिक, पैथोलॉजिक, बायोकेमिकल एबनॉर्मलिटी की वजह से इन्फेक्शन कॉज होता है। इन्फेक्शन की वजह से ऑर्गन सिस्टम पे असर पड़ता है और ऑर्गन अपना काम सुचारू रूप से करने में असमर्थ होता है। सेप्सिस का आइडेंटिफिकेशन हम दो तरीके से कर सकते हैं। पहला सोर्स कंट्रोल के आधार पे और दूसरा रिससिटेशन के आधार पे। सोर्स कंट्रोल, सोर्स कंट्रोल में हम ब्लड कल्चर को अपनाते हैं, स्पूटम कल्चर को देखते हैं, टारगेटेड इमेजिंग को चेक करते हैं और इनकी रिजल्ट आने पे पेशेंट की मेडिकल कंडीशन का असेसमेंट करते हैं। सोर्स कंट्रोल के सोर्स कुछ मैनेजमेंट हैं, जैसे कि टारगेटेड एंटीबायोटिक जो हमें एक घंटे के अंदर मरीज को दे देना चाहिए। कोई ड्रेनेज जहां पे हमें पेशेंट के एब्सेस इंडिकेट हो वहां ड्रेनेज का इस्तेमाल करना चाहिए। रिसक्सिटेशन जिसमें हमें पेशेंट को फ्लूइड्स और फ्लूइड्स का ही इस्तेमाल करना चाहिए, जो कि 30 एम एल पर केजी के हिसाब से होता है। इसमें हम क्रिस्टलॉइड्स का प्रेफरेंस लेते हैं, एडिक्वेट फ्लूइड चैलेंजेस को हम अपनाते हैं ताकि पेशेंट के इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस मेंटेन रहे। अगर उसके बावजूद भी ICU में पेशेंट हाइपोटेंसिव है तो उस कंडीशन में हमें एज ए नर्स ये जांचना होगा कि पेशेंट का बीपी कैसा है। अगर बीपी फॉल डाउन कर रहा है तो हमें वैसोप्रेसर का यूज करना चाहिए। Norepinephrine as a first line treatment of drug का यूज करना चाहिए। डोपामिन और वैसोप्रेसर का सेकेंड लाइन ऑफ ट्रीटमेंट में इस्तेमाल करना चाहिए। टारगेटेड मीन आर्टेरियल प्रेशर हमें चेक करना चाहिए और कंटिन्यू हमें बोलस फॉर्म में सीवीपी को चेक करना चाहिए। उसके बाद फिर भी अगर हमारा मरीज हाइपोटेंसिव कंडीशन में है तो हमें सेंट्रल वेनस ऑक्सीजन सैचुरेशन को चेक करना चाहिए और कार्डियक आउटपुट को बढ़ाने के लिए हमें कुछ ड्रग्स का सहारा लेना चाहिए। जैसा कि हमने पहले आपसे बताया, first line treatment of drug norepinephrine और second line treatment of drug dopamine और वैसोप्रेसिन।
तो आइए अब हम जानते हैं SOFA score के बारे में।
SOFA score के अंतर्गत टोटल छः पैरामीटर आते हैं, जिसमें कि पहला है respiration, next coagulation, next liver, next cardiovascular, next central nervous system और लास्ट है रीनल सिस्टम। सबसे पहले पैरामीटर है रेस्पिरेशन। रेस्पिरेशन में पेशेंट के PO2 divided by FiO2 की वैल्यू mmHg में हम चेक करते हैं। अगर पेशेंट की PO2 FiO2 की वैल्यू 400 से कम हो तो उसको वन की स्कोरिंग देते हैं, 300 से कम हो तो उसको टू की स्कोरिंग देते हैं, 200 से अगर कम हो और साथ ही साथ पेशेंट रेस्पिरेटरी सपोर्ट पे हो जैसे कि वेंटिलेटर, तो उसको हम थ्री की स्कोरिंग देते हैं। और अगर पेशेंट का रेस्पिरेशन वैल्यू 100 से भी कम हो और वो वेंटिलेटर सपोर्ट पे हो तो उसे हम फोर की स्कोरिंग पे जांचते हैं। अगला पैरामीटर है कोआगुलेशन, जिसमें हम पेशेंट के प्लेटलेट काउंट को जांचते हैं। अगर पेशेंट का प्लेटलेट काउंट डेढ़ लाख से कम हो तो उसको वन की स्कोरिंग देते हैं, एक लाख से कम हो तो उसको दो की स्कोरिंग पे रखते हैं, पचास हज़ार से कम हो तो उसको तीन की स्कोरिंग देते हैं और अगर पेशेंट का प्लेटलेट काउंट पच्चीस हज़ार से भी कम हो तो उसको हम चार की स्कोरिंग पे रखते हैं। हमारा नेक्स्ट पैरामीटर है SOFA score में लिवर, यानी पेशेंट के बिलिरुबिन लेवल को चेक करना। पेशेंट का बिलिरुबिन लेवल अगर 1.2 और 1.9 के बीच में हो तो उसको वन की स्कोरिंग देते हैं। अगर पेशेंट की वैल्यू टू और 5.9 के बीच में आती है तो उसको टू की स्कोरिंग देते हैं। बिलिरुबिन की लेवल अगर सिक्स और 11.9 के बीच में आती है तो उसको तीन की स्कोरिंग देते हैं। और अगर पेशेंट का बिलिरुबिन लेवल 12 या 12 से ज़्यादा हो तो उसको हम फोर की स्कोरिंग देते हैं। नेक्स्ट पैरामीटर कार्डियोवास्कुलर, जिसमें हम पेशेंट के हाइपोटेंशन वैल्यू को चेक करते हैं। अगर पेशेंट का मीन आर्टेरियल प्रेशर 70 mmHg से कम हो तो उसको वन की स्कोरिंग देते हैं। अगर पेशेंट हाइपोटेंशन में हो और साथ ही साथ उसको डोपामिन और डोबुटामिन में से कोई एक डोज लग रहा हो तो उसको हम टू की स्कोरिंग देते हैं। अगर पेशेंट को हाइपोटेंशन के साथ साथ डोपामिन इन्फ्यूजन 5 या 5 से ज़्यादा या एपिनेफ्रिन 0.1 या उससे कम और नॉर एपिनेफ्रिन 0.1 और उससे कम के इन्फ्यूजन रेट पे चल रहा हो तो उसको 3 की स्कोरिंग देते हैं। और अगर पेशेंट हाइपोटेंशन हो और साथ ही साथ उसको डोपामिन 15 से ज़्यादा या फिर एपिनेफ्रिन 0.1 से ज़्यादा या नॉर एपिनेफ्रिन 0.1 से ज़्यादा इन्फ्यूजन रेट पे चल रहा हो तो उसको 4 की स्कोरिंग देते हैं। नेक्स्ट पैरामीटर है सेंट्रल नर्वस सिस्टम, जिसमें हम पेशेंट का ग्लासकोमा स्कोर इवेल्युएट करते हैं। ग्लासकोमा स्कोर की वैल्यू अगर 13 से 14 के बीच में आती है तो उसको 1 की स्कोरिंग देते हैं। 10 से 12 के बीच में अगर आती है तो उसको 2 की स्कोरिंग देते हैं। 6 टू 9 के बीच में अगर आती है तो उसको 3 की स्कोरिंग देते हैं और अगर 6 से कम हो तो उसको 4 की स्कोरिंग पे रखते हैं। SOFA score में सबसे लास्ट पैरामीटर है रीनल, जिसमें हम पेशेंट के क्रिएटिनिन वैल्यू को और साथ ही साथ पेशेंट के यूरिन आउटपुट को चेक करते हैं। क्रिएटिनिन लेवल एम जी पर डी एल में और urine output M L per day के हिसाब से हम चेक करते हैं। अगर पेशेंट की वैल्यू 1.2 से 1.9 के बीच में M G पर D L creatinine value हो तो उसको 1 की स्कोरिंग देते हैं। 2 से 3.4 के बीच में हो तो उसको 2 की स्कोरिंग देते हैं। 3.5 से 4.9 के बीच में हो और साथ ही साथ पेशेंट का यूरिन आउटपुट 500 ml पर डे से कम हो तो उसको 3 की स्कोरिंग देते हैं। और अगर पेशेंट का क्रिएटिनिन वैल्यू 5 से ज़्यादा हो और पेशेंट का यूरिन आउटपुट 200 से कम हो तो उसको हम 4 की स्कोरिंग देते हैं।
उम्मीद करता हूं कि ये SOFA score आपको समझ में आया होगा और ICU के जितने भी नर्सेस हैं इस स्कोरिंग पैटर्न से क्रिटिकल कंडीशन वाले पेशेंट को उनके कंडीशन को असेस करने के लिए और एक अच्छा नर्सिंग इंटरवेंशन प्रोवाइड करने के लिए इस्तेमाल कर पाएंगे। ऐसे ही स्कोरिंग पैटर्न को समझने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए। चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिए। धन्यवाद।